केंद्र की मोदी सरकार ने नागरिकता संशोधन कानून सीएए का नोटिफिकेशन जारी कर दिया है। लोकसभा चुनाव से पहले केंद्र सरकार का यह बड़ा कदम है। इसके तहत अब तीन पड़ोसी देशों के अल्पसंख्यकों को भारत की नागरिकता मिल सकेगी। इसके लिए उन्हें केंद्र सरकार द्वारा तैयार किए गए ऑनलाइन पोर्टल पर आवेदन करना होगा। उधर केंद्र द्वारा अधिसूचना जारी किए जाने के बाद दिल्ली, उत्तर समेत कई राज्यों में सुरक्षा बढ़ा दी गई है। आपको बता दें, सीएए की अधिसूचना जारी होने के बाद अयोध्या के संतों ने इस पर अपनी-अपनी प्रतिक्रिया दी है। तो आइए जानते हैं संतों से कि उनका क्या है कहना सीएए को लेकर।
सीए को लेकर सरकार ने अधिसूचना जारी किया है। मैं मोदी जी को साधुवाद देता हूं, धन्यवाद देता हूं। अब जो पाकिस्तान और बांग्लादेश से हिंदू पीड़ित आकर हिंदुस्तान में बसे हैं, लेकिन अभी तक उनको नागरिकता नहीं मिल पाई है। आखिर मुसलमानों के लिए सत्तावन कंट्री, लेकिन हिंदू जाए तो कहाँ जाए? आप देख सकते हो क्या विडंबना है हिंदुस्तान की। रोहिंग्या मुसलमान बांग्लादेशी घुसपैठी भारत में के रह सकते हैं, इनके इन प्रकारेण वो राशन कार्ड और आधार कार्ड बनवाकर नागरिकता वो ले लेते हैं। लेकिन हिंदू अगर पाकिस्तान से, हिंदू अगर बांग्लादेश से आया हुआ है भारत में तो शरणार्थी बनकर रह रहा है, लेकिन अभी तक उसको नागरिकता नहीं मिल पाई है। लेकिन आभार व्यक्त करता हूं मोदी जी का कि अब आ, उनको नागरिकता मिल सकती है, तो बहुत बहुत बधाई, मंगल कामना। अब तो सोनिया जी के परिवार को भी नागरिकता मिल सकती है, क्योंकि हिंदू के अलावा मुस्लिम वर्ग को छोड़कर अन्य सभी धर्म के मानने वाले को नागरिकता हिंदुस्तान में मिल सकता है। तो अब तो सोनिया जी के लिए भी बल्ले बल्ले है, उनके भी रिश्तेदार आके यहाँ नागरिकता ले सकते हैं। जय सिया राम।
बहुत अच्छी बात है, बड़ी आनंद की बात है, बड़ी प्रसन्नता है। आज की हमारे देश में CAA लागू हो गया है, अर्थात समान नागरिक संहिता लागू हो गया। अब समान सब के लिए एक मार्ग हो गया, एक रास्ता, एक कानून, एक प्रकार के सारी व्यवस्था। इसे बहुत सुंदर है केंद्र सरकार ने जो किया है। ऐसे केंद्र सरकार को भूरि भूरि धन्यवाद देता हूँ, क्यों जिसकी परम आवश्यकता हुई वो आज से नहीं बहुत दिनों से मांग रही। यहाँ तक कि जब कांग्रेस सरकार रही तब कहा तो उन्होंने किया था, हम तो हमारे दो, ये निश्चित किया था। अब हो गया कि जो भी नियम आज के जो समान नागरिक संहिता लागू हुई है वो सबके लिए है, किसी जात के लिए, किसी वर्ग के लिए, किसी एक के लिए नहीं है, सभी के लिए है, देश भर के लोगों के लिए है। ये बहुत प्रसन्नता है, बहुत आनंद की बात है और यह लागू हो गया है। और मैं समझता हूँ कि हमारे देशवासी सभी इसको पालन करेंगे और पालन करने के साथ साथ इसका जो नियम है वो नियम के अनुसार चलेंगे, जिससे हमारा देश खुशहाल रहे और विकास के ओर चले। यह सारी व्यवस्थाएं जो केंद्र सरकार ने कर रहा वो देश हित के लिए, देश सर्वजन सुखाय सर्वजन हिताय, सबके साथ सबके विकास है। देखिए, जो विरोध करते हैं वो गलत करते हैं। और क्यों उनके लिए जो कहा पहले से है कि छोटा परिवार सुखी परिवार, कम परिवार रहते हैं सुखी रहते हैं, सबकी पढ़ाई लिखाई आवास सारी व्यवस्था हो जाती है। वही अधिक होते हैं तो वो गरीबी के रेखा में आते हैं और तमाम प्रकार के उनकी समस्याएं होती हैं। इसलिए किसी को विरोध नहीं करना चाहिए, जो विरोध करते हैं वो गलत है।